जहीं दोस्तों स्वागत है आपका और एकने वीडियो में और एकने डोपिक के साथ में उड़ोकर देवू और मेहुराजेश फ्रेंच आज का जो वीडियो है जिसका टाइटल है पाकिस्तन मीडिया क्राइंग एज इसराइल बेन हाफिस साइद एलेटी ग्रूप एलेटी ग को सिवाइब नहीं रहा है कि अधे बहुत लंबा इतने शारा नांगलिकों की हत्या कि इस अधार लगा दिया इज़री दोस्तों देखते पाकिस्तान की लगे तो लाइक और ज़रू से कर दिएगा जरनल पर पहली बार आप इस्राइल ने बड़ा फैसल लेते हुए लश्करे तैवा को आतंक की संगठन की सूची में शामिश किया है मुँबाई हमले की पंद्रवी बरसी से पांच दिन पहले यह फैसला लिया गया कि इसराइल ने जो लश्करे तैवा है उसको बैन किया अब ये पंद्रा साल के बाद आपको पता है कि हो रहा है कि जब मुबई हमले हुए थे लश्कर को आतंकी संगठन घोशित करने के बाद इसराइल के दूतावास जो कि भारत में स्थेत है उन्होंने एक बयान भी दिया है और उस बयान में उन्होंने काए कि ये ऐसा करने के लिए भारत ने इसराइल से अनुरोत नहीं किया था इसराइल ने लश्करत तयबा को बैंड कर दिया उस पर पावंदी लगा दी आज तक इसराइल ने नहीं लगाई थी पावंदी जबकि चबिस ग्यारा में यहुदी बिमारे गए थे अब जाके इसराइल ने बोला एक नहीं 26-11 आने वाला है उसकी anniversary के पहले पहले उन्होंने बैन कर दिया आप bankruptcy के फिर आलमुस धाने पर हैं कोई road map मौजूद नहीं है कोई farm policy नहीं है कुछ भी नहीं है और isolation है हर तरफ से धंकियां और धके और ठुड़े हैं और इन हालात के अंदर एक तो मैं पहले ही तश्वीश थी यह बात कि कि आप किसी जगा मौजूद किसी टेबल पर आपको invite नहीं किया जाता यह हम मुसल्मान हैं हम हुद को मुसल्मान आशकिया रसूल कहते हैं बस फलस्तीन में कब से जुलमस्ताम हो रहा हैं आईता किसी ने अबाद उठाईएं इन सरकमस्तांसिज में एल एटी लेशकरे तईबा को दैशतगर्द और्गनाजेशन करार देना वो जखमी थे हमेशा वो आपको यह कहते रहें कि वहमें प्रूफ दें एल एटी के खिलाफ हाफज सईद के साथ यह सारा कुछ करें आपने नहीं किया तो यह इस से भारत की फारण पालिसी एक स्टेप फर्दर आपके खिलाफ जा चुकी पर बात कर रहा हूँ जिससे हम दुश्मनी करना चारें जंग करना चारें वो आज एकॉनमिकल तोर पर बहुत साथ स्ट्रोंग हो गया कुछ पाकिसान का सोचो यह कहां जा रहा है पर आज पर उस दुनिया आपके बारे में क्या सोच रही है कभी पासपोर्ट बेशते हो कभी कुछ बेशते हो कभी कुई कुई चीज बचाओ जो नाफ हार सहल हो पाकिसान में जय हिन दोस्तों दोस्तों 26-11 मुंबई में जो अटेक हुआ था उसके पीछे जो गुरुप था उसका नाम था लसकरे तयवा उस गुरुप का जो लीडर था वो था हाफिस सहिद और दोस्तों 26 तारिक को 26 नॉमबर को उसके 15 साल कंपलीट हो जाएंगे और दोस्तों आज सुबई इस्रेयल ने लसकरे तयवा को एक आतंगवादी संगठन घोसित करते हुए उस पे बैन लगाया इस्रेयल अभी तक लसकरे तयवा को आतंगवादी संगठन नहीं मानता था लेकिन जब हमाज जैसी एक्टिविटी हुई सेम एक्टिविटी लसकरे तयवा भी किया करता थो तो इस्रेयल को खुद ही रियलाईज हुआ कि भारत ने जो लस्कर तयवा का चेहरा विस्व पटल पे लाया है वो कितना ज्यादा रियल है और इस्रेल ने उसको एकसेप्ट किया और तुरंट उस पे बैन लगाया और उन्होंने कहा है कि लस्कर तयवा का आतंगवादी अगर कहीं पी दिखा लगा तो इसरेल भी उनको खतम करने में भारत की पूली सहथा करेगा अब दोस्तों इसको लेकर जो इसरेल के दूताव दावास भारत में और जो एंबइसी है उनकी तरफ से भी एक ऐक ऑफिसिल पयान आया है इसरेल के Node मेंवेसी कि उन्ने ल कि अनुट को एक आतंगवाधी संगटन और ब혈न भारत के अनुरोथ पह नहीं किए उन्हें स्वय म्लगा ये कि ल क्लतर अपनधरी कि हो रहा है कि जब मौंबई हमले हुए थे इस इन सरक्मस्टांसिज में एल एटी लश्क्रे तईबा को देशतगर्द और्गनाजेशन करार देना वो जखमी थे हमेशा वो आपको यह कहते रहें कि भाहमें प्रूफ दें एल एटी के खिलाफ हाफ़स सईद के साथ यह सारा कुछ करें आपने नहीं किया तो यह इस से भारत की फारंट पालिसी एक स्टेप फर्दर आपके खिलाफ जा चुकी और आपको मजीद दुनिया में एक्स्पेन करना पड़ेगा कि लश्क्रे तईबा क्या है वाई यू आर इन लव विद देम वाई यू है वाई यू है व फिल सले के अंदर जो सारा कुछ हो रहे है दुनिया के अंदर उसमें पाकस्तान कही भी नहीं पहले भी आप आइस वलेशन की एक स्ट्रीम में पहुंच चुके है पहलेगा डालर मिले तो डालर दे चाइना वाले तो सी पैके कीँट शुरूट कर देते हैं डालर ना मिले आपको तो आप अमेरिका को गोले बेचते हैं, अमेरिका वो लेके जो डेता है उकरेन को, आप उनके साथ डिले करते हैं, आप उनके साथ लबी-डबी होते हैं, आप IMF के packages लेते हैं, तो आप डालर बेस आपकी foreign policy है, आपका कोई अगर देखा जाए, 42% रपोर्ट आई है आपकी महंगाई है जो बढ़ चुकी है तो साजी साथ ये सर इसमें एक एक पॉइंट में आप से वह डिसकुस करना चाहूंगी कि ये जो उन्होंने ये स्टैप उठाया इसमें क्योंकि अब इस्राइल खुद भी हमास ने दैश्टगर्दी का हमला महाँ पे उसी तरह का बॉर्डर सेंटर होके और उन्होंने वह बहला हमला कि और इंडिया के साथ जो हुआ था वो भी बॉर्डर के जरिए तो ये एक तर इसले में अब क्योंकि अब अनिवर्सरी है ये उसकी पंद्रा साल हो गए तो अब उनको और भी जादा कहने को मिल जाएगा ने उनको मिलेगा दूसरा आलिया मैं यहां बताना चाहूंगा कि उनकी अनिवर्सरी पे एक वज़ा ये भी थी कि वो आपके जो लोग वहां पे गए थे मारने के लिए उसकत मुबए हमलों में उन्होंने वहां पे जाके सिनिगाग में भी घुजे थे उन्होंने जो मरने वाले थे उनमें कैम यहोदी बजूद थे और दूसरा उसमें जो सबसे बड़ी वाद एक और बात आपको यहां आलिया मैं बताना चाहूंगा कि अभी यह जो फलस्तीन में जो कुछ हुआ है जो इसराइल के अंदर हुआ है इसके बाद आके दुनिया में मजीद चेजिस आएंगी सारी कागजी कारवाई जो उनके पार्लिमेंट से होनी थी जो भी उनके प्रोसेस है इसराइल का उसको फॉले करते हुए उन्होंने बोला कि लशकरे तयबा इसराइल मानती है कि यह आतंकी संगठन है अचा दोस्तों ये नई बात नहीं है कि अचानक इसराइल ने सोचा इसराइल ने अक्टूबर में भी इसकी एक बार पेशकश करी थी और ये काम पहले से हो रहा था ये आज का नहीं हुआ है, ये पहले से हो रहा था, यानि कि इस October पिछले गए महने में ये कारवाई इसराइल ने वीरी दिरे शुरू कर दी थी, कल वो कारवाई मुकमल हो गई, इसराइल ने अनौंस कर दिया कि जहां तक the state of Israel is concerned, लशकरे तयबबा is a terror outfit, उन्होंने बोला है कि इनोंने कई हिंदुस्तानी मारे और ये सब लंबा चौड़ा statement था, चाफी लोग सोशिल मीडिया पर ये बूल रहे हैं कि सब, इसराइल ने इसलिए करा, क्योंकि इंडिया ने भी हमास को recognize नहीं करा था, as a terror outfit, कि वातंकी संगठन है, इसराइल ये चाहता है कि भारत हमा आतंकवाद है, ये जिस तरीके की सूरत इक्तियार कर रहा है, जिस तरीके की सूरत ये पकड़ रहा है दोस्तों पूरी दुनिया में, सोचने वाली बात ये है कि अगर चाहे वो इसराइल हो, चाहे वो भारत हो, चाहे वो चाइना हो, चाहे अमरीका हो, कोई भी हो, कोई भ प्लाइन जिलते हैं और हर एक आतंकवादी संगठन हर एक आतंकवादी संगठन का इंटेलेक्च्ळ कवर फैर होता है जरूर उसके बिना आतंकी संगठन चली नहीं सकता GT g कभी आपने सुनों कभी सुन लिए कि उनको भी उनका ब्यान है कि यह होके रहना है पाकिस्तान एक दम उपर जाना है इंशालला उपर जाएगा इसलाम एक दिन पूरी दुनिया में आकर रहेगा इसके डाक्टर इसरार के बाक्तर एक साथ की तो मैं बात ही नहीं करता उसको दफा मारें देखें इससे तो आपस में बढ़ा एक तलाफा इंडिया करें नो ब्रो इसलाम एक दिन पूरी दुनिया में आकर रहेगा बस यह इस है इन्शालला हम तरीक लब्बैक पाकिस्तान पूरी अल्ला और उसके रसूल की मदद के तैद कोशिश कर रही है इन्शाल अच्छा करना पड़ेगा निजाम मुस्तफा आ जाएगा ना दूसरों को पिए एकस्प्ट करना पड़ेगा दूसरों के एक्टलाफात हैं हमारे मजभी आपस में बहुत साथ एक्तलाफात है और मैं यहां पर बात कर रहा था एड्यूकेशन की टेक्नोलोजिकल एडवास ना चाहिए जुपरी के चाहिए को यहां तक देखने के लिए और विडियो में आपने पूरी डिटेल्स में घानकरी बहुत लेकिन दृत करिन पशन करना बहुत हुआ बिकना बहुत ज़रूरी था हर। कि यह जो स्टेपे भारत की और से कोई नहीं किया गया है और यह जो स्टेप है हम करीबन तीम महिनों से इसके वपर इन्वेस्टिकेशन कर रहे थे हैं आपके सामने हम प्रस्तूत कर रहे है मनलब के सामने रख रहे हैं कि अब मान रहा है कि लशकरे जो तेबा है यह एक टेरर ग्रूप है तो यह मैं जहां तक मानता हूं अब यह जो नीड़ने लिया यह मेरे को लग रहा बहुत लेट लिया है हाला कि यह नीड़ने लेना था करीबं 10-15-20 साल के तब यह पाकिस्तान में ए एक्टिव था तो उस समय यह नीड़ने लिया गया होता तो आज जो इस्राइल में यूद्ध हो रहा है मैं मानता हूं कि यूद्ध नहीं होता क्योंकि देखो दो दुष्मान हो एक समद्लों कि जो पत्थर होते हैं उस पत्थर के तो बीस में जो गेप होता है जब को ही आ सबसे अच्छा दिसीजन लिया है और मैं मानता हूं कि अब जो पूरी दुनिया है वह भी उसके ओपर थपा लगाएगी स्टेंप लगाएगी और इस लस्करे तेबा एलीटी को नश्ट किया जाएगा हाला कि फिलाल जो है लस्करे तेबा का जो हाफीज सहीद है जो उसका मैं लीडर वो तो जैल में है लेकिन उसको वहाँ पर जो उसके घर से भी अच्छी सुविदाई मिलती है फाइस्टार जैल में उसको मतलब बंदी बनाया गया है रखा गया और यह लस्करे तो भी बनी वह दूसरे दो तीन आंता की ग्रूप बहुत सारे वहाँ तो आंता क होती अच्छा है अब यह ना यह यूद करना लड़ाय करना जगड़ाय करना वह वाला टाइम है और आंतकवादी भी मतलब दो देशों के जो मतलब जीओ पॉलिटिक्स होते उसका फाइदा उठाते है वही तो आंतकवादी यह टेरर ग्रूप है वह एक बिजनेस क्योंकि इस आंतक की हो पालने में ही पाकिस्तान का बिड़ागर हुआ तो दोस्तों पिलाले इस वीडियो से विताह लेते हैं मिलते हो और एक नहीं वीडियो मैं आपके साथ तिल देन जैहीं जैहीं जै बाराद